हेलो फ्रेंड्स, आज मैं kasuri methi बनाने की वीडियो लेके आई हूँ। बाज़ार से जब हम कसूरी मेथी का पैकेट ख़रीदते हैं तो 50 ग्राम का पैकेट हमें सेवेंटी फाइव रुपीज़ में पड़ता है। और घर में जब इसे बनाते हैं तो हम एक गड्डी मेथी बीस रुपये में, पच्चीस रुपये में लेते हैं और उससे आराम से 200 ग्राम या 150 ग्राम तो ज़रूर हम कसूरी मेथी तैयार कर सकते हैं, क्योंकि केवल पत्ते पत्ते से तैयार करना होता है। लेकिन घर में इसे आप बहुत शुद्ध तरीके से बना सकते हैं, थोड़ा सा टाइम दे के साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं और इसका खुशबू भी बिल्कुल अच्छा आता है, बिल्कुल कसूरी मेथी वाला आएगा। इस खुशबू में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। इसे धूप में हम नहीं सुखाएंगे, बस रूम के अंदर पंखे के हवा में थोड़ा और थोड़ा ओवन में इसे हम गर्म करके सुखा लेंगे, या तो गर्म कढ़ाई में इसे रख के और सुखा लेंगे। तो इस तरह से इसे बनाएंगे। आइए इसे बनाना शेयर करते हैं। तो हमने इस तरह से मेथी ले लिया है। ये छोटे पत्ते वाले मेथी है, बड़े पत्ते वाले भी ले सकते हैं। इसे हमने धो लिया था पाँच सात पानी से और अच्छी तरह से इसे कपड़े पे फैला के छोड़ दिया। इसका पानी बिल्कुल सूख गया है। अब इसके पत्ते पत्ते को हम निकाल लेते हैं। हल्का सा डंडी आप ले सकते हैं जो पत्ते के साथ जुड़ा हो, और इस तरह से हम एक कपड़े पे डाल लेते हैं। तो सारे पत्ते को निकाल के और कोई भी कपड़े पे आप फैला लीजिए और थोड़े पंखे के हवा में रख दीजिए एक दो घंटे। तो इस तरह से हम इसे एक दो घंटे पंखे के हवा में रख दिए हैं। इसका पानी बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सूखा हुआ है। अब इसे हम एक ओवन वाले प्लेट में ले लेते हैं मेथी के पत्ते को, और ओवन को प्री हीट के लिए पाँच से सात मिनट के लिए प्री हीट कर लेते हैं। और प्री हीट करने के बाद इसे उसके अंदर रख देंगे और इसके ओवन को बंद कर देंगे। पाँच से सात मिनट बाद इसे निकालेंगे और ये हमारा मेथी, कसूरी मेथी बिल्कुल सूखा हुआ होगा, इस तरह का होगा। और इसमें खुशबू बेहद खूबसूरत सा आ रहा है, बहुत बढ़िया सा खुशबू आ रहा है और एकदम ग्रीन सा हमारा कसूरी मेथी बनके तैयार हो गया है घर में। इस तरह से आप भी इसे बनाइए और पूरे साल के लिए स्टोर करिए। आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।